मुखबत जब हो जाती है, रब से अगर मुखबत हो जाती है, तो यह हमको तकलीफ होती है, तकलीफ होती है, तकलीफ होती है, कि हमको मुखबत होती है, मुखबत होगी तो तकलीफ नहीं होगी, आज इंसान जोब करता है, काई के लिए करता है, बीबच्चों के लिए, अच् बड़ी लक्जरी बसके अंदर नहीं ट्रेन में से जाओ लोकल के लगता है ताकि क्या हो कि सफर की गर्भी परदास करता है बारीस बरता है ठंड परदास करता है कई भी सस्ते होटल में रुख जाता है कुछ पेसा बचे का क्यों जाके 2,000 उपे लगाना 500 रुप में सस्ती मे लिए क्या रहे है खग्या के लिए कमा कमा कोई नहीं बूंता क्यों बच्चों से बीवी से मौपत अगर रफ से मौपत है तपिर अगर अगर वाकी में अगर रफसे मौपत हैं ने कि अगर तेकलीव हो नहीं दोनीं प्रवडाना सोटविस किया ना गला वा है वालनां व खुताए उससे कहा जा भी खाना तो खालो दूसरा कुछ देखके उसको पड़ोसी दुकान दर पारे समय जोता क्या आदमी सुबे से लगा हुआ या धरी जैसा बोले भई थोड़ा खाना तो खाले अरे तुमको मालूम नहीं कितना काम है मुझे अभी हा खाना वाना तो खाते रहेंगे सब छोड़ देता, तकलीव नहीं हुरी, खाने की भी मैसुस नहीं हुरी क्यों, क्योंकि मुझे उसको माल से, काम से भी अब रख से मुझे हो जाएगी, इसी मुझे होने तो फिर कोई तकलीव मैसुस नहीं हुरी दूसरे कहेगा भी तो भी दूसरे को लगेगा कितना घुर्बत के अंदर है बिचारा कितने तकलीफ के अंदर है तो वो कहेगा कि भाई किसे हैं अलम्दलिल्ल्ल buyers, Allah का शुक्र सुर। Allah का इसान है उसने रखा आला तुम लेहाऊ और उसको केगा रहे तुम कितनी तकलीफ में हो तो जब जाके उसको हिसात दिलाएंगे तो मालूम पड़े का ऐसे बंदे भी हैं अला तो उनको बता जा कि अच्छा मैं तकलीफ में हूँ तो मुझे तो लगा ही नहीं कि तुमने बताया तो पता चला कि यह इस चीज़ से तकलीफ होती है उनको कोई तकलीफ नहीं होती है जो अल्ला से मुझे तालूकात रखते हैं उससे मुलाकात करते हैं उनके लिए यह चीज़े नहीं होती है तो यह हमको जो मुस्तक्बिल की फ दो सबस्केम पूरी वह God वह उसके आप तकलिव मैंसे उसनी हो है वह हमाड़ना सबसे महबत करती है तो नहीं, लेकिन रख से महबत है तो फिर यह जो आजमाईश आती है रख के दरख से, जो परेशानी और तकलिफ आती है या फिर उसकी इबादत में लगने से जो हमको लग रहा है कि जो तकलिफ मेसूस हो रही है ये लगा रहा motive कि customer चला जाएगा तो जब उससे मौबत हो जाएगी तो फिर ये हमको तकलिफे, परेशानिये मेसस नहीं होगी कोई नुक्सान नुक्सान नहीं लगेगा जब उससे मौबत हो जाएगी लोगों को लगेगा तकलिफ में है वेकिन हमें तकली मैसुश नहीं होगी तो ये जब होगा, ये महबबत होगी, तो फीर उसके बात, सारे काम, वो सब की, बंदगी असल, बंदगी करना, इबादत करना नहीं, जहन से ये इबादत का लफ्स कि समझाने कि हम बार बार इस्तिमाल करते पर इबादत, इसको बंद बार बार ये लफ़ाएगा तो फिर आपको एसास होने लगेगा कि हाँ बंदगी करना है हम उसके बंदे उसके इसांत है हमारी अव्पर तो उसके बात पिर उसके बात ये सब करेंगे तो फिर कोई तकलिब मिसंद नही look उस्की जो चाहिए उसंने उसने उसकी जो भी शरी जो त्कलिएं उस नहीं होगी तो फाथिन ko फिर शरी खाय में यह काम दीये है इसकें परिशयनी होती है तो परिशानी होती है इसा guarantee दें गर्मी उसके अंदर एक करणा दो बेख अधरा कर नहीं कि नहीं होती है जानते हैं इतनी गर्मी है उटलह हो चलो और भो बिलेक कर ला लया है लेकिन बलेक को इनद ले अगर रब से मुखबत है तो तकलिफ नहीं होगी अगर जिनको मुखबत होगी रब से अगर रब से रापता कायम करें एक होता है रापता एक होता है जापता तो ये जरूरी है कि रापते में रूल नहीं देखता है जापते में रूल देखा जाता है रापते के अंदर नहीं होता है तो ये है कि उसकी रजा क्या है अल्ला की रजा क्या है तो मुखबत के तकाज़ क्या है कि वो जो चाता है उसके हुक्म को पूरा करेंगे है हर हुक्म अब भी तो गया था जुम्मे पर वापिस जुम्मा आ गया इतनी जल्ली जुम्मे जुम्मे पर जा रहा क्योंकि फिर अगर उससे रब से रास्ता नहीं मुलाकात नहीं मुहबद नहीं तो उसको तो यह बेसुत होगा आठ दिन में आ रहा है जुम्मा और उसको लग रहा है कि अभी गया था वापिस आगे क्योंकि रब से मुहबद नहीं है